इस्टोएंस हम टापिक कवर कर रहे हैं लीनियर डिफेरेंशल एक्वेशन फिद कॉंस्टेंट कोफिशेंट जिसमें हम पर्टीकुलर इंटीग्रल यानि की पी आई का एक और फॉर्मूला हम यहां समझेंगे देखिए क्या है वो बन अपॉन एफ डी एक्स इंटू बी यदि हमें पर्टीकुलर इंटीग्रल प्रोड़क्ट आफ टू फंक्शन का फाइंड करना है जिसमें एक फंक्शन एक्स और दूसरा फंक्शन वी कोई वी एक्स का फंक्शन जैसे के एकी पावर एक्स साइन एक्स कॉस एक्स इसके लिए फार्मूला होता है बन अपॉन एफ डी और यह जो एक्स है वो यहां जाएगा हमें पी आई निकालना है एक्स इंटू वी का एक्स ओड़ा बन अपॉन एफ डी इंटू वी निए बी का पी आई प्लस डी अपॉन डी डी क्या बन अपॉन एफ डी इंटू वी निकी यह फार्मूला होता है अब हम एक कोशन लेते हैं इसी फार्मूले पर डी पेंटू अपॉन है सल्वल रड़ी निकी बीप्या इसके स्क्राव बहुत ले एकी पार एक्स नम से Какई टूले पें इसालुब खेंटू वी लेते हैं लेते हैंक लेते हैंट right here देखे सॉल्यूशन गा प्रासीजर इट्स आउक्जिलरी इक्वेशन क्या होती है कैसे हम आउक्जिलरी इक्वेशन बनाते है जहाँ ये D लिखा है उसकी जगे पर हम M लिख देते हम M स्क्वेशन माइनस 2 M प्लस 1 इसके फैक्टर करें और या आप देख रहे है M माइनस 1 का होड़ स्क्वेशन है A स्क्वेशन प्लस V स्क्वेशन माइनस 2 A V यहां से M की दो वैल्यू आएंगी और दोनों ही इकॉल होंगी M is equal to 1,1 अब हमें CF लिखना है CF के लिए यहां हम देख रहें कि जो रूट से हैं यह हम कहें M की जो दोनों वैल्यू है roots of auxiliary equation are equal therefore CF C1 plus C2X E की पावर 1X यानि कि x यह हमने आपको बताया यह कि जब दो root equal हैं तो जो दोनों constant होंगे वो इस type की form में बना के लिखते हैं c1 plus c2x into e की power x, x means root 1 है, तो 1x होगा यानि कि 1x means x ठीक है? यदि ये roots 1 होता 1, 1 होता minus 1, तब जो constant होते, तो वो separate separate होते, यानि कि c1 e की power x होता plus c2 e की power minus x होता, तो ये जो x multiply में हो है ये नहीं होता तो वो जो method है, वो है different roots के लिए यहाँ पर roots है equal देखे, particular integral येनि की pi 1 upon d square minus 2d plus 1 x into e की power x यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन function का product हो रहा है यह यह जो function है यह product of three function इसको हम यह लिख सकते हैं d minus 1 का whole square तो यह जब तीन function इसमें एक function e की power x की pi हम निकालने और वो आ गया आ जाएगा function इसके लिए हमें क्या करना होगा d की जगे पर d plus 1 लिखना होगा क्या किया यहाँ तीन function है तो हमने एक function e की power x यहाँ लिख दिया आगे जोकि particular integral का जो function होता है उससे लेकिन इस particular integral function में यह यह d में हमें क्या करना होगा d replace y t plus 1 कैसे कि 1 कहाँ देखते हैं x के coefficient में क्या है वान तो d replace y t plus 1 कर दिया तो यह 1 7 कैसे लोगया कर दिया प्लाइब कर दिया झाल झाल देखी यहां हमने फार्मूला बताया है 1 upon fd x into v तो यही फार में x into v फार्मूला क्या है x into 1 upon fd v plus d upon dd fd into v तो जब दो फांक्शन जिसमें एक फांक्शन x होगा एक दूसरा फांक्शन कोई भी हो सकता है तो इस कोशन में हमारा जो सेकंड फांक्शन है वो sin x है x into v एक फार्मूला तो हम यही यूज़ कर सकते हैं 1 upon fd x into v 1 upon fd means particular integral of x into v तो v क्या है sin x एक तो यह फार्मूला यूज़ करने हैं 1 upon d means होता integral और यहां है 1 upon d square तो यह double integral होगा x into sin x dx integral आप करने जानते ही होंगे एक integral करते हैं पर एक्स छोड़ा 1st into 2nd वाला रूल यानि कि integral y parts 1st function छोड़ा sin का integral sin का integral होता है minus cos minus x का differential 1 sin का integral minus cos x dx e की पावर x integral sorry यह dx एक और रहा है double integral है इसलिए यह dx एक बाहर लिखा रहेगा यह रहा है minus x into cos x minus cos cos का integral sin plus का sin x into dx एक integral तो complete होकर यह आगा अब इसका integral फिस तो यह product rule 1st second का इसका sin का हम जानते ही है एकी पावर x integral minus x और cos का अवता है sin minus minus plus x का differential cos का integral sin x dx minus plus है इसका तो यह हो गया 1st into 2nd वाला रूल और sin कांटेगर sin का integral minus cos यह भी sin x का integral minus cos सल्ईश्ट तो यह प्लिस्ट नहीं को प्लसकर करके लिए यह प्लस्ट प्यान